नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का EXAMgyan Mantra में। तो दोस्तों देखिए, लेखपाल परीक्षा का सिलेबस निकाल दिया गया है। अभी भी बच्चे देखिए कंफ्यूज हैं कि अरे सर कितने नंबर बन रहे हों अगर तो हम लोग अपनी तैयारी में टाइम ठीक है लगाएं या फिर किसी बन्ना अन्य एग्ज़ाम की तैयारी करें, ठीक है। तो बड़ा कन्फ्यूजन है। और UPSSSC ने देखिए एग्ज़ाम करा के, सिर्फ एग्ज़ाम करा के और कोई यहाँ पे ऑथेंटिक ठीक है ना नोटिफिकेशन निकाला है कि हम लोग इतने बच्चे बुलाएंगे, ना ऑफिशियली कोई जानकारी ऐसी दी है कि आप ये मान पाएँ कि ये बिल्कुल ऑथेंटिक है, UPSSSC द्वारा खुद का है, ठीक है। तो तैयारी में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि अरे अब करें या नहीं करें, या अभी यूपी टेट ठीक है फिर से होना है। कुछ बच्चे उसकी सोच रहे हैं कि अरे सर अब थोड़ी तैयारी नहीं थी तो इसकी फिर से कर लेते हैं, सी टेट भी है अपना। और उसके बाद एसआई का भी कुछ बच्चों का देखिए क्या है रिजल्ट कल आ, जो आंसर की आई है, तो कुछ बच्चों के अच्छे नंबर हैं, कुछ के नहीं हैं अच्छे नंबर, तो वो भी सोच रहे हैं जिन लोगों ने तैयारी की थी और थोड़े कम नंबर आए हैं, तो अब लेखपाल का सोच रहे हैं, चलिए लेखपाल को देखते हैं, इसको भी अठहत्तर सौ बयासी पोस्टें हैं। तो यही है दोस्तों, एक फाइनल सेफ स्कोर के बारे में बात करेंगे हम लोग कि अगर आपके पीईटी एग्ज़ाम में इतने नंबर बन रहे हैं तो लेखपाल की जो मुख्य परीक्षा होगी उसमें आपको बुलाया ही बुलाया जाएगा, ठीक है। और ये अनुमानता है इतने पे, ठीक है, मेरा अनुमान है, बाकी जो भी आ, मुझे अपडेट्स मिले हैं और आ, मैंने अपने जितने मित्रों से, जितने भी यूट्यूबर मित्र हैं उनसे बात की है, उसके अनुसार मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ, क्योंकि आ, मेरे पास भी डाटा है, उन लोगों के पास भी डाटा है, इसी प्रकार से, ठीक है। चलिए एक और चीज़ मैं यहाँ पे दोस्तों ऐड करना चाहता हूँ कि जो लोग लेखपाल परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, ग्राम समाज विकास और ग्रामीण जानकारी को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो चक्षु पब्लिकेशन ने एक अच्छी किताब निकाली है। आप अगर किताब लेके अपनी स्टडी को करना चाहते हैं तो बहुत ही एक शानदार किताब निकाली है, जो आपका बिल्कुल नया सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छे से इन लोगों ने पूरी थ्योरी को कवर किया है। ग्यारह सौ प्लस प्रीवियस के आपको इसमें क्वेश्चन मिल जाएंगे, दो सॉल्व पेपर मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे इसका सिलेबस दिया गया है कि हम लोगों ने क्या क्या कवर किया है, क्लियर। इसमें जो जो कवर किया गया है सब कुछ यहाँ पे बताया गया है, आप इसको चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छी किताब है दोस्तों, अच्छे तरीके से इसमें इन लोगों ने कवर किया है ये सब। तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप इस किताब को ले सकते हैं अगर ग्राम समाज वाले पार्ट को आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हो। साथ ही साथ दोस्तों प्रैक्टिस सेट भी आता है, ठीक है, चक्षु पब्लिकेशन का, तो डिस्क्रिप्शन में प्रैक्टिस सेट और कंप्लीट गाइड की भी मैं लिंक दे रहा हूँ, इनको भी आप ले सकते हैं। और ये बड़ा सस्ता प्रैक्टिस सेट है और बहुत सारे इसमें आपको प्रैक्टिस सेट अच्छी जो क्वालिटी के हैं उसके मिल जाएंगे, क्लियर। चलिए बात करते हैं दोस्तों आप कट ऑफ की। तो दोस्तों पहले सीधा आप कट ऑफ देख लो, ठीक है, कि अगर इतने नंबर के आसपास आपके बन रहे हैं तो आप फिर लेखपाल परीक्षा की तैयारी करें। उसके बाद मैं बताऊंगा कि कम क्यों नहीं जाएगी कट ऑफ, ठीक है। तो अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, साठ नंबर, ठीक है, आपके साठ के आसपास एक दो भी बन रहे हैं, फिफ्टी नाइन या सिक्सटी वन के आसपास भी आराम से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं, आपको मेंस में बुला लिया जाएगा लेखपाल के, क्लियर।
ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी की लगभग सेम रहेगी, यहाँ पर लगभग सेम नंबर वालों को बुलाया जाएगा। तो 57 ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के अगर नंबर यहाँ पे बन रहे हैं, ठीक है। अब ये मत समझना कि ई डब्ल्यू एस ओ बी सी बिल्कुल 50 पर ही बुला लेगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। 57 अगर नंबर आपके बन रहे हैं, मैं नंबर बता रहा हूँ, आप इससे अपना परसेंटाइल देख सकते हैं। एससी और फीमेल कैंडिडेट की लगभग सेम रहेगी, तो लगभग चौवन नंबर अगर आपके बन रहे हैं, ठीक है, नॉर्मलाइज्ड जो नॉर्मलाइजेशन के बाद स्कोर रहता है, तब आप लेखपाल परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। मेंस में मेरे अनुसार आपको बुला लिया जाएगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, आ, कुछ लोग कह रहे थे कि सर अभी जो विद्यालय में बाबू वाली वैकेंसी निकली थी उसमें तो पचास परसेंटाइल वालों का कहा गया था, ठीक है। तो दोस्त ऐसा है कि अगर पचास परसेंटाइल वालों को बुलाया ही जाना होता तो फिर पीईटी एग्ज़ाम का कोई औचित्य था नहीं, ठीक है। पीईटी एग्ज़ाम का कोई औचित्य था नहीं अगर आपको पचास परसेंटाइल वालों को बुलाया जाना था। और कुछ लोग कह रहे हैं कि सर UPSSSC तो रेवेन्यू के चक्कर में, ठीक है, और सबको बुला लेगा, तो भाई ऐसा है फॉर्म तो वैसे ही ये लोग सबसे डलवा लेंगे, ठीक है। फॉर्म तुम आ, मेरे हिसाब से फॉर्म सबके डलवा ही लेंगे ये लोग, उसके बाद सेलेक्ट करेंगे कि चलिए तुम आ जाओ पेपर देने, मेंस के लिए तुम दूर रहो, ठीक है। तो फॉर्म जब तुम डालोगे तो एक सौ पचासी रुपये UPSSSC की फ़ीस रहती है, ठीक है, ये तो आपको देनी ही पड़ेगी, ठीक है, चाहे आप फिर पेपर देने जाओ, पेपर में आपको बुलाया जाए या फिर नहीं बुलाया जाए। तो रेवेन्यू का UPSSSC को या फिर गवर्नमेंट को कोई यहाँ पर, ठीक है, घाटा होता नहीं है। और देखो दोस्त, कुछ रेवेन्यू मेरे हिसाब से तो मिलता भी नहीं है। अगर आ, जैसे कि दस लाख बच्चों ने कोई फॉर्म डाला और उसमें से आठ लाख बच्चे भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो रेवेन्यू में कुछ, ठीक है, ज़्यादा पड़ता नहीं है। एक एक टीचर को यहाँ पे पंद्रह पंद्रह सौ रुपये देने पड़ते हैं, उसके बाद स्कूल बुक होते हैं, ठीक है, और बहुत सारी, ठीक है, पेपर भी छपवाने हैं, उनको चेक भी करवाना है, ठीक है, किसी एजेंसी से, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो कुछ ज़्यादा रेवेन्यू होता नहीं है, क्लियर। और अगर ऐसे बुलाया <laughs> जाएगा कि आ, सबसे फॉर्म डलवा लिए, उसके बाद ये जितने भी UPSSSC के अंतर्गत आ रहे हों बच्चे इस स्कोर में, उनको बुला लेगा, तब थोड़ा रेवेन्यू जनरेट हो सकता है, ठीक है। तो ये रेवेन्यू वाला खेल मत खेलो, अब आपकी प्रिपरेशन चल रही है, तैयारी वाले उसमें रहो, नेता बनने वाले मूड में नहीं रहो, अगर मैं रियल बताऊँ तो, क्लियर। तो दोस्त पचास परसेंटाइल वाला खेल तो नहीं हो पाएगा यहाँ पे। और जो लोग रेवेन्यू वाला कह रहे हैं कि सबको बुलाएगा, भाई वो तो वैसे ही जनरेट हो जाएगा जब सबका फॉर्म डलवा के कुछ लोगों को बुला लिया जाएगा तो, क्लियर। तो दोस्तों ये था, इतने अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो आप आराम से अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, आपको बुला लिया जाएगा, ठीक है। आप आराम से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, आपके पास ज़्यादा समय यहाँ पर नहीं मिलने वाला है मेरे अनुसार। तो जिस दिन आज से ही अगर हम लोग माने तो आपके पास दो से ढाई महीने का टाइम है सिर्फ, ठीक है। और जिस दिन नोटिफिकेशन निकाल दिया जाएगा तो लगभग आपके पास फिर डेढ़ महीने का ही टाइम बचने वाला है। क्लियर? क्योंकि फिर ज़्यादा बच्चों को ये बुलाएंगे भी नहीं, ठीक है। जैसे कि आप अगर अभी भी सोच रहे हैं, मैंने बताया अभी कि पचास परसेंटाइल वालों को बुला लेंगे, तो ऐसा होगा नहीं। क्लियर? ज़्यादा बच्चों को ये लोग नहीं बुलाएंगे। ओके, चलिए तो मिलते हैं फिर दोस्तों अगली वीडियो में। फिर से इस कट ऑफ को एक बार देख लो, ठीक है। लगभग इतनी ही रहने वाली है। इतने नंबर वाले बच्चों को UPSSSC ज़रूर बुलाएगा। आप इतनी अपने दिमाग में बात डाल लें। तो अगर इसके आसपास बन रहे हों, मैं फिर से कह रहा हूँ, अच्छे से एग्जाम की तैयारी करते रहें। यूपीएसआई में अगर कम आए हों, लेखपाल के लिए करते रहें। अभी कांस्टेबल की वैकेंसी निकल ली है, ग्रुप डी का पेपर है फरवरी में, एनटीपीसी का पेपर है, सीबीटी टू आपका, तो मौके बहुत सारे हैं। एसआई वाले दुखी मत होना कि मेरे भैया कम आ गए नंबर। क्लियर? चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। Have a great day.